हंड्रेट पर्सेंट मेडिया जो है गोधी मेडिया बच गए आपके से चैनल जो है जो चैनल बहुत कुर्सिस कर रहे हैं जमानी असर पर कि जमीनी असर से सच्चाई दिखाया जाए यूटूबर्स के माध़म से पेश के माध़म से सबसे बड़ा रोल आप लोगों का है हम लोगों ने देखा है बंगाल के लक्सन में हम लोगों ने देखा है कि बड़े-बड़े मेडिया कह रहे हैं कि बंगाल जल रहा है सुलग रहा है ऐसा तो कुछ नहीं है मगर उसी तरह से आप जैसे जो मेडिया है फुटू फैक्ट जैसे मेडिया है वो देखला रहे है कि आप देख रहे हैं तहकीक इंडिया नियूज देश की आवाज आदाब नाजरीन मेहना हयात और आप देख रहे हैं तहकीक इंडिया नियूज अखबार जामे जहानुमा भारत का पहला उर्दो अखबार था जो सन 1822 में पब्लिश हुआ जिसके एडिटर बिंगॉली ब्राहमिन हरीहर दर्ता थे 26 मई 2022 को जामे जहानुमा नियूस पेपर के 200 साल मकमल होने पर कलकता के नैशनल लैबरीरी में वेस्ट बिंगॉल उर्दो अकाडमी की जानिब से अवार्ड फंक्शन का इनिकात किया गया जिसमें गॉनक्यूलर नियूस पेपर के जर्नालिस्स को सम्वानित किया गया इस फैसिलिटेशन प्रोग्राम में MP जनाब नदीम उलहक मेर अफ कोलकता जनाब फिरहाद हकीम M.I.C. ओफ वेस्ट बिंगॉल गर्फमेंट जनाब गुलाम रभबानी डिजास्टर मिनिस्टर ओफ वेस्ट बिंगॉल गर्फमेंट जनाब जावर एमत हां के साथ साथ तमाम लैंग्वेजिस के सीनियर जर्नालिस्स ने शिर्कत दी आज आप लोग यहां उर्दूर गैडरी के तरफ से जो एकठा हुए है देखिए हम लोग यहां एकठा हुए उर्दू के लिए उर्दू एक ऐसा लैंग्वेज है एक ऐसा अच्छा लैंग्वेज है जिसका जनम जिसका पैदाइस ही पैदाइस हिंदू में हिंदूस्तान में हुआ और पूरा दुनिया में जैसा जावे साब बोले यहां पूरा दुनिया में जो बोला जाता है उसी लिए हम लोग सब को यहां पर पूरा में रखाल से इंडिया का हर पोना से आदवी यहां आया है और रिपेजेंट किया है अब बोला है तमाम सहाफी यहां तमाम सहाफी मौजूद थे तमाम सींर सहाफी तम बलके हिंदूस्तान का तमाम पोना से मौजुद थे तो आप लोगं की क्या एक्टिविटीज हो यहां हमारे यहाँ फेलिसिटेशन प्रोग्राम था, सब को फेलिसिटेट किया गिया, सब को गोलाया गिया, उनका हिम्मत और बढ़ाया गिया, और हम लोग को नौजवान इडल तमाम सब थे यहाँ पर, यह लोग देखे जाने, ताकि next हम लोग को उर्दू के मुतलिक क्या काम करन चाहिए उर्दू मुसल्मान का लेंगवज नहीं है उर्दू हिंदूस्तानी लेंगवज आप जैसा भी सुनें कि इसका एडिटर हिंदू था पब्लिशर पंजाबी था मालिक बंगाली था उस पे एक भी मुसल्मान नहीं था जो पहला उर्दू पेपर दुनिया में निकला दुनिया में सबसे पहला जो निकला था उसमें कोई भी मुसल्मान नहीं था लेकिन आज कुछ पॉलिटिकल पार्टी इसको आज से धीरे करके ऐसा कर रहा है कि इसको खतम करने का कोशिश कर रहा है कि उर्दू को मुसल्मान करने मुसल्मान से इसलाम से उर्दू से कोई प्रोग्राम में वो पिछले चार-पास दिनों से कंटीनिव हमारे पूरे बोट एरिया में हिदिर्पूर में एकबालपूर में वो कोर्सिस कर रहे थे कि जादा से जादा लोग इस प्रोग्राम में आये शिर्कत करें और उर्दू जवान के बारे में जाने एक ऐसी जवान के बारे में जाने जो जवान का नामी होता है महबबत प्यार अमन और सांती उर्दू जवान आज का दिन में जनरलिजम तकरीबन जनरलिस्ट है तो हाँ किया साथ पेश करें जन्ता के सामने लेंगि आजकल वो नहीं होता है मुफाद परस्ति का तौर हो गया है लोग जिसके तरफ में मतलब जिनके सपोर्ट में है वो उच्छा इस जा चौथा फिलर का नाम है मेडिया जनरलिस्ट माने जो सक्छाई दिख सचाई भिखाते हैं वो देश में खतम हो चुका है क्युंको जाधातर मेडिया बिख चुके हैं चुना गिना एक दो बचे हुए भी हैं उनका भी कागार यही है कि विछारा जब ही कोई बोलते हैं उनको देश जरोही बोल दिया जाता है ऐसे वक्त में एसे दौर में करने से पहले आप सच्चाई दिखाने से पहले आप पीमो ऑफिस से निकल करके बोलेंगे कि यह सच दिखाना है कि नहीं दिखाना है कोन क्या खा रहा है कोन क्या पहन रहा है यह दिखाना है कि नहीं दिखाना है ऐसे देश में सहाफक का कोई जगा नहीं बचा है बस यह अब यभी हमारे पुचुदा ने कहा ना कि गोधी मेडिया हन्देट परसें मेडिया जो है गोधी मेडिया बज़ आप जैसे चैनल जो है जो है जो जीए बहुत कॉस्टिस कर रहे हैं जमानी असर पर कि जमीनी असर से सच्छा ही दिखाया जाए यूट्वर्स के मादम से पे कि अपने सच्चाई को जाने देश में चोथा पिलर आपको कहा जाता है आप किसी की धनाली ना करें जब तक आप धनाली करेंगे देश जुपता चलाएं उर्दू हम लोग कोलते हैं हम लोग सब समझते हैं जानते हैं तमाम जबानों का ये मिश्रल है जी बिल्कुल सबाज भई आप तोला बताई इस अवर्ट फंक्शन के बारे में कि मैं सुकुर गुजार हूँ हम सब के सीनियर और खिदिरपूर के एक बहुत ही बड़े सोशल वर्कर जनाब सेक सरकुद्दिन सहाब का जो इस प्रोग्राम में वो पिछले चार-पांस दिनों से कंटीनी हमारे पूरे ओट एरिया में खिदिरपूर में एकबालपूर में वो कोसिस कर रहे थे कि ज्यादा से ज्यादा लोग इस प्रोग्राम में आये शिर्कत करें और उर्दू जवान के बारे में जाने एक ऐसी जवान के बारे में जाने जो जवान का नामी होता है महबत प्यार अमर्वासाथ झाल झाल